अस्सलाम वालेकुम all, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ mutton Pasanda korma. ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसको रोटी, चावल, नान वगैरह के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करें। Mutton Pasanda korma बनाने के लिए यहाँ पे मैंने प्रेशर कुकर लिया है। इसमें मैं डालूँगी तेल, दो कप तेल। ये अप्रॉक्सीमेटली पाँच टेबल स्पून तेल है। तो तेल को पहले गर्म कर लेंगे। जब तेल गर्म हो जाए इसके बाद डालेंगे इसमें प्याज। तो मैंने यहाँ पे पाँच प्याज ली है, इसको मैंने इस तरह से काट लिया है। अब इसको अच्छी तरह से तेल में फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। इसके बाद इसको निकाल लेंगे। तो ग्रेवी के लिए हम यहाँ पे जो मसाले यूज़ किए हैं इसमें बादाम है दस से बारह, तली हुई प्याज पंद्रह से बीस काजू, एक चम्मच खसखस। इन सारी चीज़ों को भून लेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। साथ ही इसमें डालेंगे dry coconut. यहाँ पे एक कोकोनट लिया है, इसको मैंने ग्रेट करके इसको भून लिया है। अब इसको पीस लेंगे। इसके बाद मटन लेंगे। यहाँ पे मैंने एक किलो मटन लिया है। पसंदे यानी कि मटन को इस तरह लंबे लंबे पीसेस में काटा जाता है। ये थोड़े से चौड़े और थोड़े पतले होते हैं। तो हम इसको पहले marinate करेंगे। Marinate करने के लिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच नमक डाला है, ढाई चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, तीन चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो कप दही और ये जो भी मसाले हमने ग्राइंड कर लिए थे वो, इन सारी चीज़ों को डाल के इसको अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पपई का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि मौसम गर्मा में पपई सही मानी नहीं जाती। इसके बाद डालेंगे धनिया, एक नींबू का रस, कटी हुई तीन चार हरी मिर्च। इसको हम एक से डेढ़ घंटे के लिए marinate करने के लिए रख देंगे। जब ये marinate हो जाए इसके बाद इसको बनाने की तैयारी करेंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने धनिया लिया है एक चम्मच, इसको मोटा क्रश कर लिया है, एक चम्मच शाही ज़ीरा, तीन हरी इलायची, एक तेज़पत्ता, चार काली मिर्च और एक दालचीनी का पीस एक इंच का। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से पहले फ्राई कर लेंगे।
जब ये फ्राई हो जाए, इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके बाद डालेंगे ये marinate किया हुआ मटन। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि मसाले अगर कम लग रहे हों तो आप नमक, मिर्च वगैरह ऐड कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे मिर्च कम लग रही है, इसलिए मैं एक चम्मच मिर्च पाउडर फिर से ऐड कर रही हूँ। इसको डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके अब हम इसको मटन को cook करेंगे। तो mutton cook करने के लिए यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी डाला है। अब इसका लिड लगा लेंगे और चार विज़ल होने तक हाई फ्लेम पे cook करेंगे। इसके बाद फ्लेम लो करके दो विज़ल ले लेंगे। तो ये cook हो चुके हैं। अब चेक करते हैं। अब देखेंगे कि मटन गला है या नहीं। तो ये देखिए, ये मटन अच्छी तरह से गल चुका है। इसमें डालेंगे एक कप हरा धनिया, एक lemon juice. इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इन सारी चीज़ों को पाँच से दस मिनट के लिए पकने छोड़ देंगे। तो आप यहाँ पे ग्रेवी को पतली या गाढ़ी कर सकते हैं। तो ये पक चुके हैं mutton pasinde korma. अब इसको serve करते हैं। तो ये बन चुकी है mutton pasinde korma recipe. बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनती है ये। उम्मीद करती हूँ आप सबको भी ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके गाइस, अल्लाह हाफिज़।